असलाम लेकुम, कैसी हैं आप सब आल्लात आप सभी लोगों को खुश हुआ बाद, अस्ता मुस्कुराता रखे शुरू करते हैं आल्लात आल्ला के नाम से जो बहुत महर्मान नहायत रहे मौला है आज हम आपके लिए बहुत ही जबरदस्त कबाब की रेशिपी लेके आए हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवावी कबाब बनने वाला है और कमाल तो यह है कि ना तो आपको सिल बटे की जरूत पड़ेगी और ना ही आपको बिजली जाने का डर होगा किसी मिकसर गराइंडर की जरूत नहीं पड़ने वाली है बहुत ही लाजवाव, बहुत ही टेस्टी कबाब को हमने कैसे बनाया है स्टेप बाइ स्टेप देख लेते हैं बिसमिल्हे रामाने रहिम, तो यहाँ एक कूकर में हमने चने की दाल को धुलके लिया है देखिए एक प्याली हमने दाल ली हुई है, 100 ग्राम है दाल यतनी दाल हमने धुलके, अच्छे से ले ली है और यहाँ पे साड़े 300 ग्राम हमने गोश्ट लिया हुआ है बिना हड़ियों का गोश्ट है देखिए इस तरीके से हमने चोटे-चोटे पीस में कट कर दिया है पीसे देखिए अतनी बड़ी रहेंगी तो हमारा रेशा बहुती ला जवाब बनेगा बिना मेहनत, बिना छंजट के हम बताने वाले हैं तो आपने जरूर वीडियो को देखना है तो यहाँ पे देखिए एक प्यास को हमने इस तरीके से कट करके शामिल कर दिया है और यहाँ पे दो टेस्ट पत्ता है पाच सब्च लाची है, एक मोटी वाली लाची है इसकी मुझ को खोल के हम शामिल कर देंगे पीपली हमने ली हुई है, पीपली जरूर शामिल करिएगा कबाब को बहुत अच्छा सा टेस्ट इस से आता है और यहां पे दार्चीन दो टुकले हम ली हुई है टेस्ट की इसाब से नमक डालेंगे, एक चमश हमने नमक लिया है आदे चमच हल्दी पाउडर, एक चमच गरब मसाले का पाउडर, आदा चमच जीरा पाउडर, एक चोथाई चाय का चमच काली मिर्चो का पाउडर और कुटी वी लाल मिर्च को हमने यहाँ पे एक चमच लिया है, अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्चो को शामिल कर दें और एक पोथी बड़े से लिसुन को हमने यहाँ पे छील के लिया है और इसी तरीके से साबूत ही हम इसमें शामिल कर देंगे तो सभी मसालों को हमने इसमें शामिल कर दिया है और इसमें हम थोड़ा सा पानी भी शामिल कर देते हैं थोड़े सी इस पर जो मसाले लगए हैं इनको भी हम साफ करके शामिल कर लेते हैं और बक्या पानी हम इसमें शामिल कर देते हैं तो देखी एक कप पानी हमने इसमें शा ताकि दाल और गोश्ट हमारा बहुत ही अच्छे से गल जाए तो यहां पे हमने ढखकन लगा दिया और आज के ऊपर रख दिया है तो 30 मिनट हो चुका था 30 मिनट के बाद हमने बंद कर दिया है और फिर 5 मिनट के बाद हमने यहां पे जो बक्या बचा हुआ प्रेसर है उसको रिलीज करके इसे चेक करते हैं तो देखिए यहां पे मीडियम आज पे हमने पकाया था आज को हमने तेज नहीं किया है तो देखिए नीचे लगा भी नहीं है और पानी भी बहुत अच्छे से खुश्ख हो चुका है और यहां पे आये चेक कर लेते हैं कि हमारी बोटी अं रेशा भी बन रहा है, तो बस ऐसे ही हमको रेशा बनाना है, और बहुत यासानी के साथ इस तरीके से आप जाहें, तो फोक की मदश से भी रेशा बना सकते हैं, यहाँ पर जो सब खड़े गरम मसाले हैं, जो बड़े-बड़े से हैं, सब को हम निकाल लेंगे, तो जितने गर हुई है, और गोश्ट भी अच्छे से गला हुआ है, जिस तरीके से भी हम कर रहे हैं, बहुत अच्छे से मैश हो रहा है, या फिर इस तरीके से आप पोटेटो मैशर ले ले ले, और अराम सी इस तरीके से मैश कर दे, तो बहुत अच्छे से मैश हो जाएगा, बहुत अच कोंटिटी को बढ़ा सकते हैं इतनी डाल में आप 500 ग्राम गोश्ट डालेंगे तो भी बहुत ही अच्छी से आपका कबाब बनके तयार होगा तो देखें बहुत ही अच्छी से हमने मैश कर दिया है और थोड़ा बहुत अगर कहीं रह जाएगा तो जब ठंडा हो जाएगा हम हाँ से जब इसे मिक्स करेंगे तो फिर हम उसे रेशी को तोल लेंगे यहां पर देखें नमक मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो थोड़ा सा नमक शामिल कर देते हैं और इसमें शामिल करेंगे आप थोड़ा सा और टेस्ट को बढ़ाने के लिए अधरक बारीक कटा अधरक अगर आपको इस तरीके से टुकड़े में कटा हुआ पसंद ना हो तो आपका दुकस करके भी शामिल कर सकते हैं तो इसे हम मिक्स कर देते हैं और अभी थोड़ा सा मिक्सर हमारा गरम है तो मिक्स करके थोड़ा सा हम ठंडा होने देते हैं तो पांच मिनिट हो चुक में हम तोड लेंगे तो यहां पे देखिए, हमने अच्छे तरीकी से मिक्स कर दिया, टोड़ा साओं हमारा गरम है, इसलिए ठोड़ा सा मम ँशकिल हो रही है कि अगर आपको दिक्कत हो आप थोड़ा सा ओ ठंटा कर लें और यहां पे देखिए बहुती perfect हमारा mixture बना है बिल्कुल भी ना तो गीला है और ना ही बहुत ज़्यादा सूखा है बहुती अच्छा सा perfect सा बना है हमें बनाने में बिल्कुल भी दुश्वारी नहीं होगी तो इस तरीके से अच्छे से हमने mix कर दिया है हाथ में आयल अगर लगा लेंगे ग्रीस करके बनाएंगे तो फिर बहुती अच्छे से आपका कबाब बनेगा बिल्कुल भी हाथ में नहीं चिपकेगा तो इस तरीके से देखिए हमने एक कबाब का shape दे लिया है और इसी तरीके से हम सभी कबाब को shape देंगे तो देखिए कितना जबरदस्त हमारा कबाब बन के तयार हुआ है यकीन माने बहुती टेस्टी बनता है आप इस तरीके से जरूर इदुल अज़ा पे try कीजिएगा कितने खूबसूरत से हमारे पूरे रेशे दिख रहे हैं और जब हम खाएंगे तो भी बहुती टेस्टी लगेगा पूरे रेशे जब मुह में आएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा इसी तरीके से देखिए हमने सभी कबाब को बना के तयार कर लिया है आप चाहें तो इसी तरीकी से बना के फिरिज में स्टोर करके रख सकते हैं तिन से चार दिन तक आराम से आप इसे इस्तिमाल कर सकते हैं और चलिए हम अब फटाफट से फराई भी कर लेते हैं बिसमिल्लाहरमानी रहीम तो तवे पे हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और हम फटाफट से फराई करेंगे तेल को बहुत ही अच्छे से गरम कर लेंगे गरम करने के बाद ही हमने कबाब को डालना है तो जितना कबाब आसानी से आजाए यतना आप आसानी से पलट सकें उतना डाल दे वैसे इसमें तूटने वगरा को कोई डर नहीं होता है आप जतना चाहें आराम से डाल के इसे फराई कर सकते हैं तो एक साइड से हमने दो मिनट तक फराई कर लिया है और दो मिनट के बाद हम साइडों को चेंज कर देंगे हमारे चैनल पर आपको सभी तरह की रेसिपी मिल जाएंगे कबाब, गोश्ट, कडाही, सभी चीज़ की ब्रियानी, सभी चीज़ की रेसिपी मिल जाएगी तो आप चैनल का विजिट करके आप रेसिपी को चेक कर सकते हैं इदुलज़ा के हवाले से आपके आसानी के लिए हमने बीफ और मटन के कबाब की परले लिस्ट को अलग से बना के रखा हुआ है और इदुलज़ा के हवाले से गोश्ट की रेसिपी भी परले लिस्ट मौजूद है तो आप चिक कर सकते हैं बहुत ही मज़े मज़े की रेसिपे हमारे चैनल पर आपको मिलेगी और यहाँ आई बटन पर किलिक करके आप चिकन कबाब की रेसिपी को देख सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हूँ तो लाइक कर दें और नहीं पसंदाने की सुरत में आप डिसलाइक भी कर सकते हैं कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपको क्या चीज पसंद नहीं आई ताकि हमें पता चल सके रेसेपी को अगर ट्राय करें तो अपना फीडबैक लाजमी दें आपका फीडबैक देना आपका कमेंट करना हमें बहुत यह अच्छा लगता है आपके कमेंट करने से हमें बहुत होसला मिलता है कमासका मेक फर्द को शेयर भी जरूर कर दें जजाक अल्ला चैनल पर अगर अगर नए है या अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे मेरी दिल से दर्खास्त है कि आपके अपने इस चैनल एजी रेसेपी बाई शबीना को सब्सक्राइब करके अपना प्यार लाजमी दे शुक्रिय जजाक अल्ला अल्ला आप लोगों के रिस्क में उमर में घरों में जिन्दग्यों में बरकत अता फर्माए और अगले जहां में भी हमें काम्याब उकामरान फर्माए दुआओं में जरूर याद रखिएगा मिलते हैं निक्स वीडियो में इंशालला अल्ला हाफीज